हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा बूटस्ट्रैप कोर्स से रिलेटेड 28 tutorial है और इस कोर्स में आप बूटस्ट्रैप की Pagination और Breadcrumb से रिलेटेड क्लासेस के बारे में सीखने वाले हैं। यहाँ देखिए, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Pagination बेसिकली कहते किसे हैं। आपने अक्सर वेबसाइट्स में देखा होगा जहाँ पर हम प्रोडक्ट्स दिखा रहे होते हैं या न्यूज़ पोस्ट दिखा रहे होते हैं, तो वहाँ पर सबसे नीचे बॉटम पे पेज में आपको इस तरीके की Pagination दिखती है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि हमने मल्टीपल रिकॉर्ड्स को अलग-अलग पेजेस में डिवाइडेड कर दिया है ताकि एक पेज में सारा लोड ना बढ़ जाए। तो इस तरह का जो बेसिकली हम काम करते हैं, ये करते हैं किसी सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को यूज करके, जैसे पीएचपी। हम Pagination कैसे बनाते हैं इस पे भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है पीएचपी कोर्स के अंदर। मैं ऊपर आई बटन पे उसका लिंक दे दूंगा, जहां से जाके आप देख सकते हैं कि इस तरीके की Pagination हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं बूटस्ट्रैप की। बूटस्ट्रैप के अंदर इसमें क्या अवेलेबल है, देखिए उसके अंदर हम जस्ट इस तरीके की स्टाइलिंग कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, इस पे एक ग्रे कलर का बॉर्डर आ रहा है और इसके अंदर भी जितने भी लिंक्स बन रहे हैं सबके अंदर वर्टिकल एक बॉर्डर है। तो इस तरह की अगर आप Pagination की स्टाइलिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए जस्ट आपको करना क्या है, आप सबसे पहले एक टैग लेंगे जिसका नाम है नैव। नैव लेना जरूरी नहीं है, आप इसकी जगह पे डिव टैग भी ले सकते हैं। और इसके अंदर आपको एक स्पेशल टैग लेना है जिसका नाम है यूएल टैग, मतलब कि अनऑर्डर लिस्ट टैग। और इस पर एक बूटस्ट्रैप की क्लास लगानी है Pagination। Pagination लगाने से होगा क्या, इसके अंदर जितने भी एल आईज आ रहे होंगे वो सारे इनलाइन हो जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर जितने भी एल आई लेने हैं, एल आई पे आपको एक स्पेशल क्लास लगानी है जिसका नाम है पेज हाइफन आइटम। और उसके अंदर जितने भी एंकर्स लगाने हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं लिंक्स है, उसके अंदर भी एक स्पेशल क्लास लगानी है बूटस्ट्रैप की जिसका नाम है पेज हाइफन लिंक। इस क्लास को लगाने से होगा क्या, आपके जितने भी यहाँ पर आपको एक पूरा जो लिंक दिख रहा है उसके नीचे लेफ्ट और राइट से टॉप और बॉटम से एक पैडिंग आ जाएगी और यहाँ पे जो लिंक दिख रहा है आपको उसके साइड में आपको यहाँ पे एक वर्टिकल बॉर्डर भी आ जाएगा। इसी तरह आप जितने भी इसके अंदर एल आई डालना चाहते हैं सब पे सेम ही क्लास लगाएंगे, एल आई पे भी और एंकर टैग पे भी। अब यहाँ पर होता क्या है, जैसे ही हम किसी एक पर्टिकुलर एक पेज पे क्लिक करते हैं, मान लीजिए मैंने पेज नंबर वन पे क्लिक किया, तो मैं दिखाना चाहता हूँ ये एक एक्टिव पेज है, मतलब कि ये एक्टिव लिंक है, कुछ इस तरीके से। यहाँ देखिए, आप देख रहे हैं ये हाईलाइटेड हो चुका है। तो इसके लिए जस्ट मेरे को करना क्या है, यहाँ पर हमारे पास बूटस्ट्रैप के अंदर एक क्लास आती है जिसका नाम है एक्टिव, उसको आपको एल आई टैग पे लगाना है। ये सिर्फ एक ही एल आई टैग पे लगाना है आपको, जैसे मैंने यहाँ पर लगाया एक्टिव, तो जिस पे भी मैं लगाऊंगा उसके अंदर एंकर टैग जो भी आ रहा होगा उसके बैकग्राउंड का कलर इस तरह का ब्लू कलर का हो जाएगा। और जैसा कि आप इसके साथ जो प्रीवियस वाला लिंक है आप देख रहे हैं वो ग्रे कलर का चेंज हो चुका है, क्योंकि हमारा जो लिंक है वो अगले पेज पे शिफ्ट हो गया है, तो हम इसे डीएक्टिवेट कर देते हैं। तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे बूटस्ट्रैप के अंदर क्लास है जिसको हम कहते हैं डिसेबल्ड।
ये देखिए, आपको प्रीवियस वाले लिंक के अंदर जो भी एल I आ रहा होगा उसके ऊपर ये क्लास लगानी है डिसेबल्ड। डिसेबल्ड लगाने से क्या होगा, ये नॉन क्लिकेबल हो जाएगा, मतलब कि इस पर कोई भी क्लिक नहीं कर सकता। बेशक ये एंकर टैग ही है मगर ये नॉन क्लिकेबल बन जाएगा और इसका कलर भी हो जाएगा ग्रे कलर का। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि जैसा कि आप यहाँ पे ये pagination का पूरा एक लिंक देख रहे हैं, ये हमारे पास अलग अलग साइजेस के भी आते हैं। देखिए, एक तो नॉर्मल साइज है जैसा कि अभी आपने देखा, एक इससे बड़ा साइज होता है कुछ इस तरीके से, और इससे एक छोटा साइज भी होता है कुछ इस तरीके से। बेशक आपको किसी भी साइज की pagination बनानी है तो उस पर एक कॉमन क्लास तो लगानी है आपको यूएल टैग पे pagination. और अगर आप इसके साथ इसको बड़ा साइज देना चाहते हैं तो स्पेशल इस वाले यूएल टैग पे आप क्लास लगाएंगे pagination hyphen L G, L G मतलब लार्ज। और इसी के साथ अगर आप इसको स्मॉल साइज में बनाना चाहते हैं तो आप यूएल टैग पे एक स्पेशल क्लास लगाएंगे pagination hyphen S M, S M मतलब स्मॉल। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि हम इस pagination को कैसे यूज कर सकते हैं। यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपना एक पेज ओपन किया है जिसके अंदर मैंने यहाँ पर एक हेडिंग बनाई है और यहाँ पर मैंने एक टेबल क्रिएट किया है जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में क्रिएट करना सिखाया था। इसके अंदर आप देख भी सकते हैं यहाँ पर इसके अंदर पांच रिकॉर्ड्स आ रहे हैं। अब इसी के नीचे यहाँ पर मैं pagination लगाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने यहाँ पर अपनी एक फाइल बना ली है जिसका नाम मैंने रखा है pagination dot H T M L. और इसके अंदर देखिए यहाँ पर हेड टैग के अंदर मैंने एक मेटा टैग डाला है जिसका नेम मैंने लिया है व्यू पोर्ट, और उसके बिल्कुल नीचे यहाँ पर मैंने एक्सटर्नल बूटस्ट्रैप की सीएसएस की फाइल को इंक्लूड किया है और उससे नीचे यहाँ पर मैंने अपनी खुद की भी फाइल बनाई है style dot C S S, उसको यहाँ पे इंक्लूड किया है। इस फाइल के अंदर जस्ट मैंने यहाँ पर एक बॉर्डर दिया है कंटेनर को, आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्लैक कलर का एक बॉर्डर है। अब इसके नीचे देखिए यहाँ पर कंटेनर के अंदर मैंने एक रो लिया है, रो के अंदर यहाँ पे मैंने कॉल एम डी सिक्स लिया है जिसको मैंने सेंटर किया हुआ है और इसमें वाई एक्सिस में पैडिंग भी लगा रखी है। और इसके नीचे जो मैंने टेबल लिया है उस पर मैंने टेबल की क्लासेस लगाई हैं जो कि मैंने आपको इससे पिछली वीडियो में बताई थी। ये देखिए ये हमारा टेबल है। अब जहाँ पे ये टेबल ख़त्म हो रहा है यहाँ पर मैं अपनी pagination स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक टैग ले लेता हूँ जिसका नाम है नैव। नैव की जगह पे मैं डिव टैग भी ले सकता हूँ, मगर नैव जो है वो प्रॉपरली pagination के लिए या मेन्यू के लिए बना, तो इसको मैं यहाँ पर ले रहा हूँ। और यहाँ पर मैं यूएल पे एक क्लास लगा रहा हूँ pagination. ये देखिए इसके अंदर आकर मैं एक एल आई ले लूँगा और उस पर क्लास लगाऊंगा page item, page hyphen item. अब इसके अंदर मैं एक एंकर टैग ले लेता हूँ और एंकर टैग पे भी मुझे एक क्लास लगानी है page link, page hyphen link. अभी ये क्योंकि सबसे पहला लिंक है तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ प्रीवियस। ये देखिए अब मैं इसी पूरी लाइन को कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि इसी को मेरे को डुप्लीकेट करना है तीन चार बार।
दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए मैंने यहाँ पर पांच लिंक क्रिएट किए। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ वन, यहाँ पर आर की जगह पे एस लिखना है बेसिकली, और यहाँ पे लिख लेता हूँ टू, यहाँ पे थ्री। ऐसे जितने मर्जी मैं पेजेस बनाना चाहता हूँ बना सकता हूँ, क्योंकि जस्ट ये एक स्टैटिक pagination है, कोई डायनेमिक नहीं है। और लास्ट वाले पे मेरे को लिखना है नेक्स्ट। बाकी जितनी भी अंदर की क्लासेस हैं एल आई पे और एंकर टैग पे वो सेम रहेंगी, आप देख सकते हैं। तो अभी मैं आपको इतना ही चेक कराता हूँ। यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए, आप देख रहे हैं ये प्रॉपर pagination बन गया। आप इस पे देख रहे हैं बॉर्डर भी आ रहा है और अंदर हर लिंक पे प्रॉपर पैडिंग भी आ रही है, टॉप और बॉटम से, लेफ्ट और राइट से। और जब मैं होवर कर रहा हूँ तो इसके बैकग्राउंड में ग्रे कलर भी आ रहा है। तो इस तरह मैं जितने भी अंदर लिंक्स बनाना चाहता हूँ बना सकता हूँ। अब इसकी स्टाइलिंग के लिए मैं यहाँ पर आपको दूसरी क्लास दिखाता हूँ, एक्टिव और डिसेबल्ड। तो देखिए एक्टिव जो क्लास है हमारी बेसिकली वो लगती है एल आई पे। देखिए जैसे मैं चाहता हूँ कि यूज़र ने जब पेज वन पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पर एक्टिव क्लास लग जाए। ये लगेगी तो बेसिकली डायनामिकली पीएचपी की हेल्प से, मगर जस्ट यहाँ पर बूटस्ट्रैप में हमारे को इसकी इनबिल्ट क्लासेस मिलती हैं, जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। और जब ये वाला पेज एक्टिव हो जाएगा तो इससे पिछले वाले पेज को हम डीएक्टिवेट कर देंगे, खासतौर से प्रीवियस वाले पेज को। तो यहाँ पर मैं एल आई पे क्लास लगाऊंगा डिसेबल्ड। ये देखिए यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए आप देख रहे हैं जो सा भी एक्टिव पेज है उसके बैकग्राउंड में यहाँ पे ब्लू कलर आ गया, और जो डिसेबल्ड किया है उस पर देखिए यहाँ पर पॉइंटर ही नहीं आ रहा। मैं यहाँ पर कुछ क्लिक भी नहीं कर सकता, ये देखिए, और ये ग्रे कलर में भी सेट हो चुका है। तो ये होता है डिसेबल्ड। अब मैं आपको जो ये हमारे पास pagination मैंने पूरी बनाई है इसके अलग अलग साइजेस भी करके दिखा देता हूँ। तो उसके लिए जस्ट मेरे को क्या करना है, जहाँ पर जो हमारा ये मेन यूएल है जिस पे मैंने क्लास लगाई है pagination, इसी के साथ में मेरे को दूसरी क्लास भी लगानी है। देखिए अगर मैं यहाँ पर नॉर्मल साइज से बड़ा वाला साइज चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं लिखूंगा pagination hyphen L G. L G का मतलब है लार्ज। मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं pagination का साइज काफ़ी बड़ा हो चुका है, अंदर फॉन्ट का साइज भी बड़ा हो चुका है। एक हमारे पास स्मॉल साइज भी आता है, उसके लिए जस्ट मेरे को क्या करना है, एल जी की जगह पे लिख देना है एस एम। ये देखिए यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए ये है स्मॉल साइज। अब ये जैसे pagination आप देख रहे हैं ये हमारे पास लेफ्ट अलाइन में आ रही है, मतलब कि लेफ्ट साइड में। आप इसे सेंटर भी कर सकते हैं या राइट अलाइन भी। तो इसके लिए हम वही अपनी पुरानी क्लास लगाएंगे जिसको हमने अपनी पिछली वीडियोस में देखा भी था, जस्टिफाई कंटेंट। तो देखिए उसके लिए आपको क्या करना है, इसी pagination के साथ आपको वो क्लास लगानी है। ये मैं स्मॉल साइज हटा देता हूँ अभी क्योंकि ये काफ़ी छोटा है, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जस्टिफाई कंटेंट। और इसके बाद कौन सी अलाइनमेंट चाहते हैं, सेंटर। ये सेंटर करने से क्या करेगा, हॉरिजॉन्टली से सेंटर कर देगा। अभी मैं करके दिखाता हूँ। फाइल को मैंने यहाँ पे सेव किया और यहाँ का पेज को रिफ्रेश। ये देखिए ये हो गया सेंटर लाइन।
अब मैं इसको राइट लाइन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर जस्ट सेंटर की जगह पे मेरे को क्या लिखना है, एंड। एंड का मतलब होता है ये हॉरिजॉन्टली इसके राइट अलाइन कर देगा। यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर पेज को रिफ्रेश, ये देखिए, आप देख रहे हैं ये राइट अलाइन हो गया। अब इसके बाद हम देखते हैं कि बूटस्ट्रैप के अंदर जो हम Breadcrumb बना सकते हैं उसकी स्टाइलिंग कैसे है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ Breadcrumb कहते कैसे हैं। ये देखिए ये हमारा Breadcrumb है, ये एक तरीके की स्टाइलिंग है। यहाँ पर मैं आपको इसको डायनेमिक कैसे बनाते हैं ये नहीं सिखा रहा हूँ, इसके लिए तो हम पीएचपी यूज़ करते हैं। अगर यहाँ पर हम इसकी स्टाइलिंग देखेंगे तो Breadcrumb बेसिकली कहते कैसे हैं, देखिए यहाँ पर हम दिखाते हैं हर पेज के ऊपर हम इस तरीके का एक लिंक पास कर देते हैं जो बताता है कि इस पेज तक आने का प्रॉपर हायरार्किकल स्ट्रक्चर क्या है। सबसे पहले हम जाएंगे होम पेज पे, फिर उसके बाद लाइब्रेरी पे, फिर हम डाटा नाम के पेज पे हैं। तो जोन से भी हम पेज पे होंगे उसको हम ग्रे कलर का दिखाएंगे, और अगर हम इससे पिछले वाले लिंक्स पे जाना चाहते हैं तो वहां पर हम एंकर टैग लगा देंगे। ये देखिए, तो इसके लिए बनी बनाई बूटस्ट्रैप के अंदर क्लासेस हैं। उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर अपना एक टैग लेंगे जिसका नाम है नैव। नैव मतलब नेविगेशन। हम इसकी जगह पे डिव टैग भी ले सकते हैं, और इसके अंदर यहाँ पर हम ओएल टैग लेंगे। ओएल टैग मतलब ऑर्डर लिस्ट टैग, और इसके अंदर स्पेशल बूटस्ट्रैप की क्लास लगाएंगे Breadcrumb. और इसके अंदर जितने भी आप एल आईज क्रिएट करेंगे उस पर भी हम स्पेशल क्लास लगाने वाले हैं जिसका नाम है Breadcrumb आइटम। ये देखिए, इस तरह हम और भी जितने एल आई टैग लगाएंगे सब पे हम सेम क्लास लगा देंगे। ये देखिए Breadcrumb, Breadcrumb, और जो सा भी एक्टिव पेज होगा उस पर हम स्पेशल क्लास लगा देंगे एक्टिव। इसका मतलब है कि एट प्रेजेंट हम जिस पेज पे हैं वो है डाटा नाम का पेज। अगर हम लाइब्रेरी वाले पेज पे होंगे तो वहां पर हम क्लास लगा देंगे एक्टिव, वहां पर सिर्फ दो ही लिंक बनेंगे। मैं आपको इसका एक एग्जाम्पल भी दिखा देता हूं कि इसको हम एक्चुअल लाइफ में कैसे यूज करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर मैंने अपनी वेबसाइट ओपन की हुई है जिसका नाम है Yahoo Baba डॉट नेट, और यहाँ पर हमारे पास एक लिंक है फ्री टेम्पलेट्स करके, जिसके अंदर मैंने आपको बूटस्ट्रैप के फ्री टेम्पलेट्स बना के दिए हुए हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने Breadcrumb को कहाँ यूज़ किया है। देखिए मैं कोई भी एक टेम्पलेट ओपन कर लेता हूँ। देखिए जैसे ये है प्रो बिजनेस, मैं इसका डेमो ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये हमारा पूरा जो टेम्पलेट है वो ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर मैं किसी इनसाइड वाले पेज में जाता हूँ, जो अंदर वाला कोई भी पेज है। मान लीजिए मैं यहाँ पर पेजेस के अंदर सर्विसेज पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो ऊपर वाला ये हेडर वाला पार्ट है मेन्यू के नीचे, यहाँ पर आपके सामने अवर सर्विसेज लिखा हुआ है। इसका मतलब है हम एट प्रेजेंट इस वाले पेज पे हैं। और यहाँ पर देखिए आपको एक लिंक दिखेगा, होम है और होम के अंदर पेजेस। तो यही हमारा Breadcrumb है जो बता रहा है पहले हम होम पेज पे गए, फिर पेजेस के अंदर हम इस प्रेजेंट पेज पे आए हैं जिसका नाम है अवर सर्विसेज। मैंने एट प्रेजेंट जोन सा भी पेज है उसका लिंक यहाँ पे डाला नहीं है, उसको भी मैं डाल सकता हूँ। जस्ट मैंने इसके पेरेंट वाले जितने भी लिंक्स थे उनका लिंक दिया है। मैं किसी और पेज पे जाके दिखाता हूँ आपको।
ये देखिए यहाँ पर आ गए होम के अंदर पोर्टफोलियो। तो इस तरह का Breadcrumb अभी मैं आपको यहाँ पे यूज़ करके दिखाऊंगा। यहाँ पर मैं आपको इसके ऊपर Breadcrumb का यहाँ पे लिंक डाल के दिखाता हूँ। तो देखिए मैंने वही पेज ओपन कर लिया। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जो ये हमारा टेबल आ रहा है इससे ऊपर मैं यहाँ पर नैव टैग ले लेता हूँ और इसके अंदर आकर एक ओवल टैग ले लेता हूँ और उस पर क्लास लगा देता हूँ Breadcrumbs. क्रम्स एस नहीं लगाना, बेसिकली बी लगाना खाली। और उसके बाद मैं यहाँ पर एल आई टैग के अंदर एक स्पेशल क्लास लूँगा जिसका नाम है Breadcrumb आइटम और उसके अंदर एक एंकर टैग ले लेता हूँ। एंकर टैग पे मुझे कोई क्लास नहीं लगानी है, इसके अंदर जस्ट जाके मैं कोई भी लिंक लिख देता हूँ। जैसे जो सबसे पहला वाला लिंक होगा, तो हर वेबसाइट में जो सबसे पहला लिंक होता है वो होता है होम पेज का लिंक, तो उसको मैंने यहाँ पे पास कर दिया। उसके बाद मैं इसी को डुप्लीकेट करके यहाँ पे एक दूसरा लिंक बना लेता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ स्टूडेंट्स और इसके बाद एक लिंक और बना लेता हूँ। ये हमारा लास्ट लिंक होगा जहाँ पर मैं स्टूडेंट का सारा रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ मान लीजिए, तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं रिकॉर्ड्स। ये देखिए अभी इस पेज पे मैं यहाँ पर एक स्पेशल क्लास भी लगा देता हूँ लास्ट वाले पे, एक्टिव, जिससे पता लग जाएगा कि ये एक्टिव पेज है। एट प्रेजेंट जो पेज ओपन हुआ हुआ वो रिकॉर्ड्स का पेज है। तो यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए आप ऊपर देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास एक्टिव पे भी लिंक आ रहा है। इसको एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक गड़बड़ हुई है। एक्चुअल में जोन सा भी हमारा एक्टिव पेज होता है तो उस पर हमारे को यहाँ पर एक्टिव के लिए एंकर टैग लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम ऑलरेडी इसी वाले लिंक पे ही हैं। तो यहाँ से हम इसी पेज पे दोबारा क्लिक तो करेंगे नहीं, तो इसलिए मैं यहाँ से एंकर टैग हटा लेता हूँ। ये देखिए, और यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए यहाँ पर आप ऊपर देख रहे हैं ये ग्रे कलर में कन्वर्ट हो गया। तो ये हमारे पीछे वाले लिंक है। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट वाले पेज पे चला जाएगा और होम पेज पे क्लिक करेंगे तो होम पेज पे। अभी तो मैंने यहाँ पर इसके अंदर कोई लिंक पास नहीं किया तो ये नहीं जाएगा। बेसिकली हम ऐसे ही करते हैं। तो ये थी दो चीज़ें जो हमने इस वीडियो में सीखी हैं। एक है हमारे पास यहाँ पे Breadcrumb और है Pagination. मैं आपको इसका लाइव एग्जांपल भी दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे जाता हूँ ब्लॉग पे और यहाँ पे कर देता हूँ जैसे मीडियम इमेज, और यहाँ पे देखिए यहाँ पर आपके सामने Breadcrumb दिख रहा है आपको। हर पेज पे ऊपर हम Breadcrumb पास करते हैं और जब मैं नीचे जाऊँगा तो देखिए यहाँ पर मैंने Pagination का भी यूज़ किया हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने प्रीवियस और नेक्स्ट की जगह पे यहाँ पर फॉन्ट ऑसम का आइकन लगाया। तो ऑलरेडी मैंने उस पर आपको कई बार वीडियो में बताया कि फॉन्ट ऑसम हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए जस्ट मेरे को यहाँ पर एंकर टैग पे ही फॉन्ट ऑसम की क्लास लगा देनी है। अगर आपको फॉन्ट ऑसम के बारे में नहीं पता तो मैं ऊपर लिंक पास कर दूंगा इसका आई बटन पे, जहां से जाके आप देख सकते हैं कि हम फॉन्ट ऑसम को कैसे यूज़ कर सकते हैं।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल Yahoo Baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.